MUNGER UNIVERSITY स्नातक पार्ट वन और पार्ट टू प्रैक्टिकल एग्जाम चल रही है, जिसमें से आज लास्ट डेट है। अगर आप नहीं दे पाए हैं तो आज तक आप अपना प्रैक्टिकल एग्जाम दे सकते हैं। इसी के दौरान एक अवैध वसूली के मामला सामने प्रकाशित आई है, जिसमें से सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है और ये खबर सीएम नीतीश कुमार के आवास तक पहुंच चुकी है। तो चलिए इसी के बारे में आज पूरा डिटेल के साथ जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं bablu, स्वागत है आपके हमारे YouTube channel maa Lila telecom पर। हर बार की तरह आपका इस बार भी गुजारिश है कि अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो पर नए विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, ताकि MUNGER UNIVERSITY का कोई भी मामला सामने हो, छोटी या बड़ी notification हो, सबसे पहले आप तक पहुंचाने की कोशिश करता रहूंगा। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कॉलेज प्रशासन की मनमानी से विद्यार्थी परेशान, कार्रवाई के नाम पर हो रही है खानापूर्ति। स्नातक पार्ट वन और पार्ट टू की प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल परीक्षा में खूब आ रही है कॉलेज में अवैध अवैध वसूली की मामला। मुंगेर विश्वविद्यालय प्रशासन की लापरवाही के आने वाले अंतर्गत कॉलेज की मामला मामला मनोबल लगातार बढ़ा जा रहा है, जिसके कारण परेशानी केवल छात्र छात्राओं की हो रही है। विश्वविद्यालय भी लगातार फजीहत का मामला सामना सामना करना पड़ रहा है। अभी तक एमयू के आर लाल कॉलेज लखीसराय में सेशन 2020 टू 23 का स्नातक पार्ट वन और उन्नीस टू बाईस का स्नातक पार्ट टू का प्रैक्टिकल परीक्षा के दौरान छात्र ने अवैध वसूली का लेकर एक छात्र ने कॉलेज के शिक्षक के बीच धक्का मुक्की की। वायरल वीडियो में मामला ठंडा भी नहीं पड़ा था। स्नातक पार्ट वन और पार्ट टू के दौरान छात्र छात्रा ने प्रैक्टिकल के नाम पर अवैध वसूली का एक वीडियो काफ़ी तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वहीं अब तक यह मामला सूबे के मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री तक पहुंच गया है, जिसके कारण खुद एमयू प्रशासन का फजीहत का मामला सामना कर पर कर है। बता दें कि मंगलवार को सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें से एसबीएन कॉलेज गढ़ीरामपुर बताया जा रहा है, जिसमें कॉलेज का एक कर्मी द्वारा केवल छात्र छात्राओं प्रैक्टिकल के नाम पर अवैध वसूली के की जा रही है, बल्कि छात्र पैसा देने पर अनुपस्थित कर दिया जाए, पैसा नहीं देने पर अनुपस्थित कर दिया जाएगा। वहीं मामला मुख्यमंत्री कार्यालय तक पहुंचने के बाद विश्वविद्यालय द्वारा इसके लिए एक जांच कमेटी बनाई गई है। तो सामने आपको पूरी तरह से समझ में आ गई है दोस्तों कि क्या मामला है कि R Lal college Lakhisarai, MUNGER UNIVERSITY द्वारा affiliated college R Lal college Lakhisarai में एक स्टूडेंट ने स्नातक पार्ट वन और पार्ट टू का प्रैक्टिकल के दौरान शिक्षक से धक्का मुक्की की है, जिसमें से एक को, एक और कॉलेज गढ़ीरामपुर गढ़ीरामपुर मुंगेर के ही अंदर आते हैं, एसबीएन कॉलेज गढ़ीरामपुर है, जिसमें से वहां का एक वीडियो काफ़ी तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और यह मामला सीएम नीतीश कुमार के आवास तक भी पहुंच चुकी है, जिसके लिए MUNGER UNIVERSITY ने एक एक जांच की कमेटी बनाई गई है और वह वीडियो की जांच कर रही है कि वह वीडियो किस कॉलेज का बताया जा रहा है। आप जान लेते हैं दोस्तों कि क्या कहते हैं हमारे कुलपति श्यामा राय, श्यामा राय के द्वारा। एमयू के कुलपति एमयू के कुलपति श्यामा राय ने बताया कि मामला का जांच के लिए एक कमेटी बनाया गया है, जिसमें से जिसमें से यह वीडियो एसबीएन कॉलेज भेजा गया है, जहां आर लाल कॉलेज मामला में प्राचार्य स्पष्टीकरण पूछा गया है, साथ में ही मामला की जांच कर रही है। श्यामा राय का द्वारा यही कहना है कि दोस्तों कि इस वीडियो को कमेटी द्वारा जांच की जा रही है कि किस कॉलेज की वीडियो है और लखीसराय की कॉलेज का स्पष्टीकरण किए जा रहे हैं। तो यही थी एक मामला हमारे मुंगेर विश्वविद्यालय की कि उसमें से फजीहत लिए जा रहे थे। इस सब्सिडी विषय में तो किसी प्रकार के मामला सामने नहीं आया, लेकिन जब ऑनर्स की पारी आया तो उसमें बोल रहे हैं वायरल वीडियो में कि पैसा मांग की जा रही है। तो दोस्तों कैसे लगा हमारा नोटिफिकेशन आपको? अगर आपको अच्छे लगते हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को कर लीजिए लाइक, अपने दोस्तों के साथ कर दीजिए शेयर। मिलते हैं अगले टॉपिक में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए हमारे साथ बने रहें।